आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि आज हम करेंगे उन kitchen tips की बात जो कि आपको ना बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स कर देंगे और आपके बहुत ज़्यादा काम भी आने वाले हैं। तो होप वीडियो आपको पसंद आएगी पसंद आएगी तो आपको पता ही है चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना है। सबसे पहला हैक पता है क्या है? घर में होती है हमारे थर्मस वाली बॉटल। चाहे आप कॉपर वाली बॉटल ले लीजिए, कॉपर वाली बॉटल में ये बहुत ही ज़्यादा काम करेगा और मैं यहाँ पर थर्मस वाली बॉटल का यूज़ कर रही हूँ। इसमें क्योंकि चाय बहुत ज़्यादा यूज़ हुई है और जैसे कि हम ट्रैवलिंग पर लेकर जाते हैं या फिर शॉप वगैरह पर ले जाते हैं, जहाँ पर हम चाय इसमें डाल कर रखते हैं और फिर पानी वगैरह नहीं डालते तो ऐसी हो जाती है। तो ये स्पेशली चाय के लिए ही रखी हुई है, पानी वाली अलग से रखी हुई है। तो आज चाय वाली जो बोतल है ना, इसके हम दाग साफ़ करेंगे। कॉपर वाली बॉटल तो बिल्कुल क्लीन हो जाएगी, बट ये स्टील वाली थर्मस वाली बॉटल है तो उतनी क्लीन नहीं होगी। हाँ, इसमें से स्मेल चली जाएगी। रात भर मैं इसको भिगो कर रखूँगी तो इसमें मैं डाल रही हूँ चावल के दाने। चावल के दाने डालने से इसको शेक करेंगे ना तो कई बार अंदर हाथ नहीं जाता है, तो चावल के दाने डालने से तो वो एक जैसे परत उतरती है ना गलने के बाद, वो बिल्कुल अच्छे से गल जाएगी। बस इसको रात भर भिगो कर रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लिक्विड सोप भी डाल सकते हैं, तो मैंने नॉर्मल सोप डाल दिया है, विनेगर भी डाल दिया था थोड़ा सा। और अब हम इसको शेक करने के बाद ना इसको रख देंगे। मैं तो इसको पूरी रात ऐसे ही छोड़ देने वाली हूँ, तो ये ऐसे ही अच्छे से क्लीन हो जाएगी। बस इसमें से जो जो ब्लैक वाली परत है ना वो बहुत अच्छे से रिमूव नहीं होगी, स्टील वाली बोतल है ना, तो उसी उसके लिए मैं बता रही हूँ आपको। और अच्छे से साफ़ भी होगी और इसका जो दुर्गंध है ना वो भी निकल जाएगी। नेक्स्ट है क्या हेयर फॉल से रिलेटेड, जो कि अक्सर मैं अपने घर में एक ऑयल बना कर रखती हूँ। आपको पता है मुझे ब्यूटी टिप्स बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। अपने फेस पर, अपने बालों पर तो अप्लाई करती हूँ, उसके लिए मैंने अपना अलग चैनल भी ओपन किया हुआ है। तो ये जो मैं आज बना रही हूँ ना, तो इसको बनाने के बाद ना इस हेयर जो हमने ऑयल लगाना है, इसकी पूरी ना जैसे टिप में तीन से चार दिन लगातार या फिर हफ्ते में दो बार लगातार लगाने के बाद ना मैं आपको इसका रिज़ल्ट बताऊंगी। तो फाइनल वीडियो मैं अपने ब्यूटी वाले चैनल पर रखूँगी, बना दूँगी, आप वहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले ना हमने मेथी के दाने लिए हैं। मेथी के दाने के बाद ना मैंने इसमें जोंक ऑयल डाला है। जोंक ऑयल आपको कोई भी जो है मिल जाएगा। अच्छे से मैंने ना पूरी बोतल भर देनी है, जोंक ऑयल आधा, और उसके बाद उतना ही हम इसमें कलौंजी का तेल डालेंगे। तो मेथी दाने ना तो मैंने भिगो कर रखे थे, ना ही कुछ किया था, मैं नहीं चाहती थी ऑयल में बिल्कुल भी पानी जाए, तो मैंने ऐसे ही मेथी दाने रख दिए हैं। और इसको अब हम रख देंगे सूरज के किरणों के पास, यानी कि सनलाइट के पास रख देंगे। कम से कम दो दिन के लिए रखिएगा, जब धूप निकलेगी दो धूप लगा दीजिएगा, उसके बाद देखिएगा इसका जादू, बिल्कुल हेयर फॉल नहीं होगा, डेंड्रफ नहीं होगा। ये पहले भी मैंने बनाया था, मैंने यूज़ कर लिया, अब दोबारा बनाने लगी थी तो मैंने सोचा आपके साथ ये टिप भी शेयर कर दूँ। यह है कलौंजी का तेल, तो जितना हमने दूसरा ऑयल डाला है उतना ही कलौंजी का तेल डाल लेंगे। कोई बात नहीं अगर प्रपोर्शन थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है तो इट्स ओके।
कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पर कलौंजी का तेल भी मैंने लिया है। आप चाहें तो इन दोनों ऑयल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी या वहाँ से जाकर आप परचेज़ कर सकते हैं। स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। तो मेरे पास ये दोनों ऑयल थे और अब हम क्या करेंगे, इसको रख देंगे सनलाइट में। तो याद रखिएगा, वैसे तो मैंने अभी वीडियो आप ही के सामने बनाई है, ये मैंने कल बना कर रखा था, आज वीडियो एडिट करके आपके सामने ये टिप बता दी है। बट इसको मैं लगाऊँगी जब मैं इसको दो दिन सनलाइट में छोड़ दूँगी, उसके बाद तीन से चार बार लगाऊँगी और उसके बाद रिज़ल्ट आपको ना ब्यूटी वाले चैनल पर दिखेंगे। तो वहाँ की वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी जब वो वीडियो बनकर तैयार हो जाएगी। जो ब्यूटी टिप के बाद आते हैं फिर से हम अपने फेवरेट वाली kitchen tips पर ही। किचन टिप अब आती है बारी ओट्स की। एक बार क्या हुआ था ना, ओट्स में ना कीड़े लगे थे और वैसे तो मैं ओट्स रेगुलर यूज़ करती हूँ, पर कई बार क्वांटिटी ज़्यादा आ जाती है तो मैंने एक दूसरे डिब्बे में भी भर कर रख दिए, वहाँ पर मेरा ध्यान नहीं गया। तो मैं ओट्स में फिर मुझे अच्छे से उसको साफ़ करना पड़ा। कुछ प्रपोर्शन तो मैंने फेंक ही दिया। तो नेक्स्ट टाइम ये गलती नहीं हो, इसके लिए मुझे एक जो है उपाय बताया गया जो कि मेरी सासू माँ ने बताया था। तो यहाँ पर लौंग के साथ तेज़पत्ता रख देंगे। लौंग की स्मेल से कीड़े नहीं भागेंगे और तेज़ पत्ता तो आपको पता ही है मच्छर भगाने तक के लिए हम तेज़ पत्ता यूज़ करते हैं, तो कीड़े मकोड़े तो भाग ही जाएंगे। तो ये हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा और किसी भी आइटम में आप ये सारी चीज़ें डाल सकते हैं। खाने वाली जो भी जो आपके घर में फूड आइटम्स हैं ना, जो कि ऐसे हैं ड्राई नेचर की हैं, तो उसमें ज़रूर डालिए ऐसी चीज़ें। और कोई बात नहीं, एक एक तेज़पत्ता सारी फूड आइटम्स में डाल दीजिए, कोई भी नुकसान नहीं होगा। और उसके बाद मैं इसको सील पैक भी करने वाली हूँ। और और सील पैक करने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है क्लिंग रैप, और क्लिंग रैप सही रहता है। जितना अमाउंट मुझे चाहिए था ना, उतना अमाउंट का मैंने अच्छे से इसको सील पैक कर दिया है। और उसके बाद हम इसको अच्छे से कट कर देंगे और जो भी प्रपोर्शन बीच में रह जाएगा वो अंदर ही रह जाएगा और उसके बाद ये अच्छे से सील पैक हो जाएगा। तो जो भी आइटम्स में ऐसे कीड़े मकोड़े लगने के चांसेस रहते हैं, आप उनके साथ ये हैक भी ट्राई कर सकते हैं। कई बार क्या होता है ना, बनाना एक से दो रह जाते हैं, हम देखते हैं कि वो फिर जल्दी पकने लग जाते हैं क्योंकि वो अपनी स्टेम से अलग हो चुके होते हैं, हम उनको फेंक देते हैं। तो एक से दो बनाना जब रह जाते हैं ना, तो आप ये हैक ट्राई कर सकते हैं। इनके ऊपर ना क्लिंग रैप थोड़ा सा लगाने के बाद ना आप इसको फ्रिज में रख दीजिए। अगली टिप जो है ना, उन लोगों के लिए है जिनको प्याज बहुत ज़्यादा रुलाता है। जी हाँ, मुझे भी बहुत रुलाता है, तो इसके मैं बहुत सारे हैक्स तो पहले से ही लेकर आई हूँ। आज मैंने एक बड़ा डिफरेंट सा हैक जो है किया है और मुझे बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी लगा है। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, प्याज कट करने से पहले या तो आप उसको फ्रीज़र में रख दीजिए या फिर इसका सेकंड हैक है कि आप इसमें ना पानी और विनेगर मिक्स कर लीजिए और पाँच मिनट के लिए इसको आप छोड़ दीजिए जब तक आप किसी और मसाले को तैयार कर सकते हैं, जैसे कि टमाटर को पीसना, लहसुन को छीलना, वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ पर ना मैं विनेगर ऐड कर देती हूँ। तीन से चार चम्मच विनेगर ऐड करने के बाद ना प्याज को हमें डिप करके रख देना है, बस इतना सा काम है। उससे भी ज़्यादा इफेक्टिव है आप या फिर आप ना इसको फ्रिज में रख दीजिए, बस बहुत।
इतना ही करेंगे ना फ्रिज में, जैसे आप मसाला और तैयार कर लिया, फ्रिज में से निकाल लिया और उसको यूज़ कर लिया। पर मुझे ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव लगता है क्योंकि जब भी मैं मसाले वगैरह या लहसुन वगैरह छीलती हूँ तो पानी ज़रूर साथ में रखती हूँ। इससे क्या होगा ना, एक तो समय की बचत होगी, सेकंड प्याज का जो जो कड़वापन होता है ना वो पानी में ही निकल जाएगा विनेगर की हेल्प से। पाँच मिनट हो चुके हैं तो अब मैं इसको कट कर लेती हूँ और बहुत ही बढ़िया ये इफ़ेक्टिव रामबाण है क्योंकि प्याज जो है ना सभी को दिक्कत देता है और कोई भी प्याज जो है उसको कट नहीं करना चाहता। तो मुझे बताइएगा कि आपको ये टिप कैसी लगी, साथ में फ्रीज़र वाली भी बताइएगा। तो मुझे उम्मीद है आपको सारी टिप्स अच्छी लग रही होंगी। अगर अच्छी लग रही हैं तो आपको लाइक और शेयर भी कर देना है। और ये जो प्याज वाला पानी है ना, जैसे हम छिलके उतार रहे हैं, इस प्याज वाले पानी को ना छिलके निकाल कर ना आप अपनी गार्डनिंग में यूज़ कर सकते हैं क्योंकि जो पौधे होते हैं उनको भी डिफरेंट डिफरेंट मिनरल्स के, न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है, तो उसमें भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो हो गई ना प्याज की एक से दो टिप्स, उम्मीद है पसंद आई होगी। छोटे छोटे टिप्स अच्छे लग रहे होंगे। अगर आपको छाइयों की दिक्कत है और स्किन की बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आ रही है, एंटी एजिंग ऑक्सीडेंट अगर आपको चाहिए ना तो आपको अनार के छिलके बचाने हैं। जी हाँ, अनार के जो छिलके होते हैं ना बहुत ही बढ़िया होते हैं। ये हमारे पोल्यूशन को, डर्ट को दूर करते हैं, हमारी एंटी एजिंग को दूर करते हैं और सेकंड ये हमारी ना स्किन को टाइट करते हैं। तो अगली बार से आप ना जब भी अनार लेके आए ना तो छिलके मत फेंकिएगा। और यहाँ पर मैंने अच्छे से सुखाने के बाद ना इसका पाउडर बना लिया है। मार्केट में ये पाउडर आपको बहुत महंगा मिलने वाला है। अगर आप कोई भी टिप पसंद आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.